नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जोनन 50 इंजेक्शन के बारे में, यानी कि nandrolone decanoate injection के बारे में। इस इंजेक्शन के फ़ायदे, नुकसान और इस्तेमाल करने का तरीका और कितने दिनों तक इसको इस्तेमाल करना चाहिए, इन सभी बातों को भी इस वीडियो में बताएंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। लेकिन उससे पहले दवाइयों की जानकारी पाने के लिए Apna Doctor Raj को कीजिए सब्सक्राइब, साथ में घंटी वाले निशान को दबाना ना भूलेगा। दोस्तों जोनन 50 इंजेक्शन आता है अस्ट्रा आइडियल लिमिटेड कंपनी का और ये जो इसमें सॉल्ट है वो है nandrolone decanoate injection. दोस्तों अगर आपको आ, मेरे ख्याल से इस ब्रांड से आपको ये इंजेक्शन नहीं मिलेगा कहीं पे, तो आ, आपने क्या करना है कि deca durabolin injection आता है 50 mg का, इसकी जगह पे उसको भी लगवा सकते हैं, लेकिन बिना डॉक्टर की सलाह के नहीं लगवाना है, ठीक है। तो ये इसका जो सॉल्ट हो गया, वन एम एल का ये एक इंजेक्शन होता है और इसका जो एम आर पी है एक सौ सत्तर पे है। तो दोस्तों ये एक्सपायर हो चुका है, तो चलिए हमें तो इसकी जानकारी चाहिए, ठीक है। तो चलिए अब बात करते हैं इसके यूजेस की, किस काम में इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों ये एक एनाबॉलिक स्टेरॉयड है, तो इसको अपनी मर्जी से कभी भी ना लगवाएं, ठीक है, क्योंकि इससे कुछ नुकसान भी हो सकते हैं, वो मैं आपको भी बताऊंगा। तो इसका मेन जो काम है वो है ऑस्टियोपोरोसिस के डिसीज़ को ठीक करना। दोस्तों ऑस्टियोपोरोसिस में क्या होता है कि हड्डियां इतनी कमज़ोर हो जाती हैं कि वो अपने आप टूटने लगती हैं और हड्डियों से जुड़ी हुई जितने भी प्रॉब्लम्स होती हैं उनमें उनको ठीक करने के लिए इस इंजेक्शन को इस्तेमाल किया जाता है। और भी इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं, जैसे कि घुटनों का दर्द, जोड़ों का दर्द, कमज़ोरी, स्तन कैंसर, किडनी के रोग, जोड़ों में बहुत तेज़ दर्द होना या जोड़ों में कटकट की आवाज़ आना और अनीमिया की प्रॉब्लम और कमज़ोर शरीर को ताकत, शरीर में ताकत लाने के लिए भी इस इंजेक्शन का इस्तेमाल किया जाता है और हर प्रकार की कमज़ोरी को ठीक करने के लिए भी कई बार इस, इस इंजेक्शन को जो है डॉक्टर बता देते हैं पेशेंट को। और दोस्तों कई लोग इसका इस्तेमाल वैसे भी करते हैं, लेकिन उनको नहीं करना चाहिए। जैसे कि बॉडी बनाने के लिए जो जिम जाते हैं ना, वो लोग भी इस इंजेक्शन को लगवा लेते हैं, तो उनको नहीं ऐसे लगवाना चाहिए। जब आपको डॉक्टर बताएं, जब इसकी ज़रूरत हो, होती है तभी इसको लगवाना चाहिए। रनिंग में जो गेम्स वगैरह में हिस्सा लेते हैं लोग, या फिर फ़ौज वगैरह में भर्ती होने को जाते हैं, या वो रनिंग में फ़र्स्ट आना चाहते हैं या फिर पास होना चाहते हैं, तो उस कंडीशन में रनिंग में फ़र्स्ट आने के लिए भी कई बार इस इंजेक्शन को वो पहले लगवा लेते हैं। तो दोस्तों मेरे ख्याल से नहीं लगवाना चाहिए। हाँ, उसका रिज़ल्ट मिलता तो है, लेकिन अगर इसका कुछ साइड इफ़ेक्ट होता है तो फिर मेरे ख्याल से ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी आपको। तो जब आपको डॉक्टर बताए, जब इसकी ज़रूरत हो, मतलब कि जिस कंडीशन, जो मैंने कंडीशंस बताई हैं अभी, अगर उन उनमें उनमें से कोई होती है तो इसको लगवा सकते हैं, लेकिन जब आपको डॉक्टर बताए तभी, ठीक है। तो इसकी डोज जो होती है इस इंजेक्शन की एक एम एल का इंजेक्शन होता है और ये I am ही लगाया जाता है, यानी कि ये कूल्हे में मांस में ही लगाया जाता है। तो इसका खास करके ध्यान रखना चाहिए। और इस इंजेक्शन को जो 50 mg वाला होता है 10-15 दिन बाद, बाद में लगाया जाता है एक इंजेक्शन को, और पेशेंट की कंडीशन के हिसाब से इस इंजेक्शन को लगाया जाता है। महीने में दो या तीन बता सकते हैं, या फिर अगले महीने भी बता सकते हैं कि इसको और लगवाने की ज़रूरत है पेशेंट को। अगर उसे आराम नहीं हो रहा है पेशेंट को तो बता सकते हैं आगे भी, ठीक है। तो जो इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं, अब बात आती है इसके जो नुकसान होते हैं क्या इसको होते हैं, क्या होते हैं इसको अगर आप अपनी मर्जी से इसको इंजेक्शन को लगवा लेते हो तो इससे क्या होता है कि एक तो नींद नहीं आती है उस पेशेंट को, ठीक है, और थकावट हो जाती है शरीर में। कई बार इसका उल, उलट हो जाता है, कई बार इसको चुस्ती के लिए लगवाते हैं, लेकिन कई बार इसका उलट हो जाता है कि शरीर में इतनी ज़्यादा थकावट हो जाती है कि आप चल भी नहीं पाओगे, ठीक है। और पूरे शरीर में खुजली हो जाना या फिर उल्टी, घबराहट और चेहरे के ऊपर मुहासे निकल जाना या पूरे शरीर में दाने निकल जाना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट होते हैं, नुकसान होते हैं। तो आप इसे अपनी मर्जी से कभी भी इस्तेमाल ना करें। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।